गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम हमारा चैप्टर सिक्स का वर्ड प्रॉब्लम डिस्कशन करेंगे। देखो एग्जाम्पल दिया है यहाँ पे, a balloon seller has 500 balloons, he distributes these balloons in seven children, how many balloons will be left with him. तो एक बैलून सेलर था जिसके पास थे 500 बैलून्स, ये जो 500 बैलून्स था उसके पास वो सेवन चिल्ड्रन में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया इक्वली, तो उसके पास कितने बैलून्स बचे। तो इसको हम कैसे करके लिखेंगे, सॉल्यूशन देखो उसका। तो पहले लिख देंगे टोटल बलून्स, टोटल बलून्स कितने हैं 500 फॉर सेवन चिल्ड्रन दिया है, पूरा ऐसे करके लिखेंगे। क्या करेंगे, ये वो जो सेलर था वो क्या करा, 500 बैलून्स को सेवन चिल्ड्रन में इक्वली डिवाइड कर दिया, तो उसके पास कितने बैलून्स बचे इस यही निकालना है हमको। तो यहाँ पे हमको साफ पता चल रहा है कि डिवाइड करना है, तो अभी हम क्या कर देंगे, 500 को सेवन के साथ डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो पहले हम क्या करेंगे, फाइव, ये तो सेवन से छोटा है तो फाइव जीरो को लेंगे, तो सेवन सेवन जार फोर्टी नाइन, फिफ्ट से फिफ्टी से फोर्टी नाइन माइनस करने से कितना हो गया वन, और ये वन प्लेस का नंबर आ गया जीरो। तो सेवन टेबल में टेन नहीं है तो सेवन टेन से छोटा वाला सेवन ही है, तो सेवन वन इज सेवन, तो टेन से सेवन माइनस करने से हो गया थ्री। तो सेवन चिल्ड्रेन जो थे उनको कितने कितने बैलून आए उनके पास सेवेंटी वन बैलून। तो उसका आंसर हम कैसे लिखेंगे, seventy one balloons were distributed to each child. तो वो जो सेवन चाइल्ड थे उनको सेवेंटी वन बैलून्स मिले और थ्री बैलून्स will be, और वो जो सेलर था उनके पास कितना बैलून बच गया, तीन ठो। अब हमको कैसे पता चला, ये जो रिमाइंडर ये बच गया और सेवेंटी वन ये जो क्वेश्चन था ये सारे बच्चों में डिवाइड कर दिया, तो उसका जो क्वेश्चन था ये बच्चों को बैलेंस मिल गया और ये जो रिमाइंडर था ये बच गया, ठीक है। तो यहाँ पे जो सारा नंबर है सिक्स पॉइंट एट का, इसमें क्या होगा, सारे नंबर पे डिवीजन ही होगा। तो आपको पूरा मैं जैसे लिखी हूँ प्रॉपरली पूरा लिखना है, ठीक है। तो ये सिक्स पॉइंट एट आपका होमवर्क है।